दिल्ली की हवा में अलग ही मिजाज होता है। कहते हैं देश का दिल है दिल्ली, लेकिन दिल्ली में जो हवा के इंचार्ज हैं यानी कि पर्यावरण मंत्री हैं, वो क्या करते हैं, क्या खाते हैं, क्या सोचते हैं और कैसी है लोकसभा की तैयारी, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं आज gopal rai, मंत्री हैं aam aadmi party में। स्वागत है आपका गोपाल जी। क्या है आज नाश्ते में सुबह सुबह, ये बताइए सबसे पहले।
शुक्रिया। देखिए, नाश्ते में तो चूँकि हमें स्पाइन इंजरी है तो आयुर्वेदिक और जो आ, थोड़ा दलिया, थोड़ा स्प्राउट, थोड़ा फल, तो सामान्य जो है भोजन ही हमें अलाउ है।
हम्म।
तो सुबह सुबह तो नाश्ते में हम यही लेते हैं।
जब आप इसकी बात करते हैं, इस समय वर्तमान में हमने देखा है कि congress को आप बहलियां खरी खोटी सुनाते रहेंगे, लोकसभा आएगा तो congress का ही हाथ थाम के चल दिए।
देखिए, अभी क्या है कि इस देश के अंदर ख़ास तौर से केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद पूरे देश का डायनेमिक्स बदला है। बहुत सारी पार्टियों के अंदर अलग अलग मुद्दों पे, अलग अलग विषयों पे मतांतर रहे हैं और आज भी हैं। लेकिन अगर आप सिलसिलेवार तरीके से देखिएगा तो जिस तरह से भारतीय संविधान का, भारतीय लोकतंत्र का, भारतीय न्यायपालिका का, भारतीय चुनाव आयोग का जिस तरह से धज्जियां उड़ रही हैं, जिस तरह से एक टारगेटेड तरीके से एजेंसियों का उपयोग हो रहा है, जिस तरह से चुनी हुई सरकार को खत्म करने की कोशिश हो रही है। आज तीन फार्मूले पे केंद्र सरकार काम कर रही है। या तो चुनाव हमें जिताओ, नहीं तो हम जो है बेईमानी से चुनाव जीत लेंगे। अगर बेईमानी से चुनाव नहीं जीत पाए तो विधायक को खरीद करके ईडी और सीबीआई का डर दिखा करके हम सरकार बना लेंगे, और कुछ भी नहीं होगा, अगर फिर भी कुछ नहीं चलेगा तो राज्यपाल को बिठा करके काम नहीं करने देंगे। तो ये भारत अगर आप देखें राजनीतिक तौर पर इस तरह के बट होते रहे आज़ादी के बाद से, लेकिन आज एक निर्णायक मोड़ पर भारत खड़ा है और उसमें मुझे लगता है कि केवल बात aam aadmi party, Congress पार्टी की नहीं है। भारत के हर उस जिम्मेदार नागरिक का जो इस मुल्क से मोहब्बत करता है और चाहता है कि आज़ादी की इतनी लंबी लड़ाई के बाद जो हमें संविधान मिला, जो लोकतंत्र मिला, उसको सुरक्षित रखा जाए, मुझे लगता है कि आज उसे मिलकर काम करने की ज़रूरत है।
मुझे एक बात बताइए, आप दिल्ली में ईवीएम पे जीत हासिल करते हैं तो सही, हिमाचल में congress जीतती है तो सही, कर्नाटक में congress जीतती है तो सही, तो फिर जब बीजेपी राजस्थान और मध्य प्रदेश जीत जाती है तो वही ईवीएम गलत क्यों हो जाती है?
बात देखिए, ईवीएम से बात आगे चली गई। अब अब जो सवाल है ना वो चंडीगढ़ तक पहुंच गया है।
हम्म।
अभी दिन दहाड़े कैमरे के सामने भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से मेयर के चुनाव में बेईमानी की, वोट की चोरी की, वो तो अब जगजाहिर है, वो छुपी बात अब नहीं रह गई।
पर आप तो बैलेट मांग रहे हैं ना, आप तो कह रहे हैं कि ईवीएम से चुनाव ना हो, बैलेट मांग रहे हैं, फिर बैलेट में धांधली भी हो रही है, ईवीएम से तो आप जीत के आ रहे हैं।
नहीं नहीं, बैलेट बैलेट में धांधली हुई तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उसे पकड़ लिया आंख के सामने।
हम्म।
ईवीएम की धांधली पकड़ी नहीं जाती है, होती है नहीं।
ईवीएम में धांधली होती है, आप धांधली से जीते।
धांधली से जीतने का मतलब नहीं है, धांधली होती है। हम इतने जगह हम जीते हैं तो हम बैलेट से थोड़ा जीते हैं चोरी करके। बीजेपी जीत रही थी, जीत गई थी, घोषणा हो गई थी। भारतीय जनता पार्टी की आप समझो, वहां पर जो आप सीन देखो आप, तो काउंटिंग होती है, चुनाव अधिकारी फटाफट क्रॉस मार करके उसे कैंसिल करता है। तीन लोग बैठे हुए हैं पीछे जिसको घोषित करता है, उसको उठा करके ला करके चेयर पे बिठाते हैं, जीत गया जीत गया। और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष तुरंत ट्वीट करते हैं। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि इस देश के अंदर जो प्रश्न पैदा हुए हैं उन प्रश्नों के जवाब के लिए वीवीपैट लाया चुनाव आयोग ने। वीवीपैट क्यों आया? वीवीपैट इसीलिए आया कि जो बटन दब रही है उसकी काउंटिंग हो रही है या नहीं रही है, उसके लिए एक समाधान आया। प्रश्न है, अगर आज मतपत्र से चुनाव नहीं हुआ होता तो आज चंडीगढ़ में भारतीय जनता पार्टी का मेयर होता, कोई रास्ता नहीं था। ऐसा नहीं है कि बैलेट पेपर से पहले चुनाव होते थे तो उस पर सवाल नहीं थे, बहुत सारे सवाल उस पर भी थे। लेकिन आज जो ईवीएम का सिस्टम है, मुझे लगता है कि उसे और जो सवाल है उनका समाधान निकालने की जरूरत है, बजाय कि आंख बंद करने की।
बीजेपी के खिलाफ लड़ने के लिए जिस तरह से सारे दल एक साथ आए, उसके बाद धीरे धीरे दिल्ली पहुंचने तक लगता है अलग हो गए। सिर्फ aam aadmi party और समाजवादी पार्टी ही congress का हाथ थाम के रही हैं। क्या कारण है इस मन परिवर्तन हो जाने का?
एक ही कारण है कि ईडी और सीबीआई, खासतौर से ईडी, आज अगर भाजपा के पास न हो तो जो दल आ रहे हैं उनके साथ उनकी तो बात छोड़ दो, भाजपा के अंदर जो नेता है ना वो भी अलग हो चुके होते हैं, वो भी आज उनके साथ नहीं होते।
ईडी फेविकोल है,
फेविकोल से भी ज़्यादा खतरनाक है। उसका एक ही जो खास तौर से जो पीएमएलए एक्ट है, जिसमें उसके पास जो ये पावर दिया गया कि किसी को भी वो उठा सकता है, गिरफ्तार कर सकता है, और उसमें जमानत भी नहीं हो सकती, उसमें जमानत भी नहीं।
तो अदालत में फिर निर्दोष कैसे नहीं? आपके मंत्री बार बार अरेस्ट हुए, बतौर मंत्री आप अपने कलीग्स को देखते हैं तो अगर निर्दोष हैं तो साबित क्यों नहीं हो जाता है कोर्ट में? फिर क्या अदालत की प्रक्रिया पर भी भरोसा नहीं है?
नहीं, क्या साबित हुआ है? दो साल हो गया, दो साल में सभी एजेंसियां केंद्र सरकार ने लगा रखी है, हजारों जगह छापे पड़े हैं, एक चवन्नी आज तक नहीं बरामद हुई है। बेवजह, बिना सबूत के, केवल आपने मन गढ़ंत कहानी बना करके आपने बंद कर रखा है और सब पे दहशत क्रिएट किया जा रहा है।
Arvind Kejriwal जी डर गए हैं क्या जो ईडी का सामना करने के लिए उनके समन पे बार बार आने के बावजूद जाते नहीं हैं?
नहीं, डर नहीं रहे हैं, वो तो कोर्ट के अंदर, उस पर ईडी कोर्ट के अंदर गई है और कोर्ट ने 16 तारीख की डेट मुकर्रर की है, तो अदालत के अंदर तो उस दिन भी वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से गए थे और 16 तारीख को भी जाएंगे।
डेट दी है।
अदालत में फैसला होगा। अगर कोई भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी चिट्ठी पर चिट्ठी पर चिट्ठी जारी करती रहे, हाँ,
ईडी की चिट्ठी भारतीय जनता पार्टी जारी करती है।
ईडी की चिट्ठी भारतीय जनता पार्टी जारी करती है। आप ईडी को जिस दिन चिट्ठी जारी करनी होती है उसके पहले से ही भाजपा के नेता बोलना शुरू कर देते हैं, उनको कैसे पता चलता है?
नहीं तो आप भी कहते हैं कि एक हफ्ते में हमारा ये नेता गिरफ्तार हो जाएगा, पाँच दिन में हमारा ये नेता गिरफ्तार हो जाएगा,
हाँ तो हम कहते हैं, हम कहते हैं, हाँ तो हम कहते हैं ना, तो मतलब कि वो बात है, हमें पता चलती है तभी तो कहते हैं।
तो तब आपको ईडी में आपके सूत्र हैं।
तो ये नहीं, ईडी में सूत्र नहीं है। बात सवाल ये है कि जब वो चीज़ें होती हैं तो ऐसा चीज़ तो नहीं है कि सब लोग जो है आज सरेंडर कर दिए हैं। इस देश का भला सोचने वाले भी कुछ लोग हर जगह हैं, आज डर के मारे बोल नहीं रहे हैं। मीडिया के अंदर भी अच्छे लोग हैं।
बीजेपी के खिलाफ बोले वो अच्छा।
बीजेपी के खिलाफ बोले वो अच्छा की बात नहीं है, बीजेपी में जो शामिल हो जाए वो अच्छा। अभी नया परिभाषा बन गई है। ईडी सीबीआई, आपने देखा छगन भुजबल जी वाले केस में क्या हुआ? सीबीआई और ईडी ने जब वो बीजेपी ज्वाइन कर ली, बोले उनकी फाइल गायब हो गई। अभी आदर्श घोटाले में जो पानी पी पी करके भाजपा गाली देती थी, हाँ, वो अशोक चौहान जी राज्यसभा के जो है वो अब तक तो भ्रष्टाचारी थे, अब तक ईडी सीबीआई सारा कुछ चल रहा था, भ्रष्टाचार मुक्त भारत चल रहा था। जिस दिन बीजेपी में शामिल हो गए उस दिन वो महान हो गए। तो अभी जो आप साफ तौर पर देश में दिख रहा है कि भारतीय जनता पार्टी कानून का, एजेंसियों का, हर चीज का अपने सत्ता की भूख के लिए उपयोग कर रही है। मुझे लगता है वो ठीक नहीं है।
जब बीजेपी कहती है कि aam aadmi party राम मंदिर का मुद्दे पे अगर साथ नहीं आ सकी तो हनुमान जी का जाप और हनुमान चालीसा बढ़िया पढ़ी है, जहां जाओ हनुमान जी को याद करो, कम से कम वो तो पार लगा ही देंगे।
देखिए, ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई भी मुद्दा सत्ता का मुद्दा है, सत्ता पाने की सीढ़ी है।
हमारे लिए श्रद्धा का मुद्दा है। श्रद्धा के लिए कोई हनुमान जी की पूजा करता है, भारत में कोई शंकर जी की करता है, कोई गणेश जी की करता है, कोई शक्ति की पूजा करता है, सबके अपने अपनी श्रद्धा है। उस परमात्मा आत्मा तक जाने के लिए लोगों के बहुत सारे रास्ते हैं और अपने अपने श्रद्धा के अनुसार लोग काम कर रहे हैं।
अच्छा, आप करें तो श्रद्धा और वो करें तो नाटक।
नाटक नहीं, सत्ता की सीढ़ी, दोनों में फर्क है।
अच्छा, वो करे तो सत्ता, बीजेपी करे तो सत्ता और aam aadmi party करे तो श्रद्धा।
नहीं, सत्ता की सीढ़ी बना रखा है ना उन्होंने, उसके लिए देखिए दो चीजें होती हैं, एक श्रद्धा करने के लिए।
आपको नहीं लगता कभी राम और हनुमान को लेके किसी भी पार्टी के द्वारा इतनी राजनीति अशोभनीय है?
नहीं, मेरे ख्याल से देखिए दो चीजें हैं। भारत ने लोग सरकार क्यों बनाते हैं? इसलिए बनाते हैं, राजनीति किस लिए है? पूजा करने के लिए। भारत में अनंत काल से लोग आध्यात्म के चरमोत्कर्ष तक पहुंचे हैं। हिमालय के कंदराओं में लोगों ने जिंदगी बिता दी, उसके लिए किसी पार्टी की जरूरत नहीं थी। तब ये पार्टियां पैदा भी नहीं हुई थी जब भारत अपने आध्यात्म के शिखर पर था। पार्टियों का जन्म किस लिए हुआ आधुनिक लोकतंत्र में? सरकारों का जन्म हुआ लोगों के लिए काम करने के लिए कि वो कैसे स्कूल अच्छे बने, शिक्षा की कैसे बेहतर गारंटी करे सरकार, कैसे अस्पतालों की बेहतरी के लिए काम करे, कैसे लोगों के रोजगार के लिए काम करे, कैसे लोगों की ज़िंदगी रोजमर्रा में जो संकट है उसके समाधान के लिए लोकतंत्र में पार्टियों का जन्म हुआ। मुझे लगता है कि सभी पार्टियों को इस पर फोकस करने की जरूरत है और इसमें जो बेहतर करेगा उसके लिए उस, उसको लोग समर्थन देंगे।
पंजाब में आपकी सरकार है और सरकार के काम पर कई सवाल उठते रहे हैं। यहाँ तक कि सवाल उठे हैं कि विदेशी ताकतों की मदद से पंजाब में बहुत सारे कामों को अंजाम दिया जाता है। ये सुनते हैं तो आप क्या सोचते हैं?
देखिए, ऐसा है कि आज जिस तेजी के साथ दिल्ली में तो हमने काम किया ही था, बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल बहुत सारे, लेकिन हर आदमी कहता था कि दिल्ली तो छोटा राज्य है, यहाँ तो हो सकता है, पंजाब में नहीं हो सकता। आज पंजाब में लोगों को बिजली फ्री मिल रही है, लोगों के खेतों तक पानी पहुँच रहा है, वहाँ पे मोहल्ला क्लिनिक खुलने शुरू हो गए, वहाँ पे स्कूलों में बदलाव शुरू हो गया। जिस तेजी के साथ वहाँ पे काम पंजाब के अंदर हो रहा है, आज लोगों के पास कोई इसका कोई काउंटर नहीं है।
नहीं, aam aadmi party की सरकार पंजाब हो या दिल्ली, किसान आंदोलन का समर्थन कर रही है। इस बात में कितनी सच्चाई है कि विदेशी ताकतों की मदद करने के लिए आप किसान आंदोलन को देश में एक छवि बनाने के लिए समर्थन कर रहे हैं?
देखिए, पहली बात क्या है कि भारतीय जनता पार्टी पिछली बार अगर किसान आंदोलन को आप देखें, करीब एक साल जाड़ा, गर्मी, बरसात में किसान सड़क पे पड़े रहे। ये सारे आरोप रोजाना भारतीय जनता पार्टी के नेता यही लगाते थे, ये खालिस्तानी है, ये आतंकवादी है, फलाना है, ढिलाना है, तमाम तरह के आरोप। मतलब मेरे ख्याल से कोई ऐसी गाली नहीं थी, अपमानजनक कोई ऐसा शब्द नहीं था जो किसानों के लिए उन्होंने न बोला हो। लेकिन तीनों काले कानून तो वापस लिया है, देश के माननीय प्रधानमंत्री ने वापस लिया। तो मतलब क्या था कि वो जो काले कानून थे वो तो गलत थे, किसान तो नहीं चाहते थे, किसानों ने नहीं मांग की थी, किसानों के ऊपर जबरदस्ती थोपा गया था।
ये मांग हमेशा उत्तर प्रदेश चुनाव या लोकसभा चुनाव इन्हीं समय पर क्यों उठ के आती हैं?
इस समय नहीं उठती है। अगर आप फिर आप देखें तो पिछले बार आंदोलन के बाद इस सरकार ने वादा किया था किसानों से कि आप आंदोलन खत्म करिए, हम ये तीनों काले कानून वापस ले रहे हैं और हम एमएसपी गारंटी कानून लाएंगे, उसके लिए समय चाहिए हमें, उसके लिए हम कमेटी बना रहे हैं। कमेटी बनी, कमेटी बनने के बाद दो साल गुजर गए, दो साल से किसान इंतजार कर रहे हैं, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन नहीं, दो साल। आखिरी संसद का सत्र भी खत्म हो गया। उसके बाद किसानों ने अपनी बात उठानी शुरू की कि भाई आपने कहा दो साल बीत गए, कमेटी बैठी रह गई, संसद का सत्र खत्म हो गया, आप कब वादा पूरा करोगे? आप अब न बोले तो कब बोले वो?
अब जब चुनाव आ रहा है, क्योंकि aam aadmi party को बीजेपी का सबसे बड़ा विकल्प देखा जा रहा था देश में, तो क्या आज भी आपको लगता है वर्तमान स्थिति में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ aam aadmi party के नेता और मुखिया Arvind Kejriwal ही सबसे बड़ा विकल्प है मोदी के खिलाफ, या congress भी है अभी लड़ाई में?
देखिए, पहली बात यह है कि अभी दो परिस्थितियां हैं। एक है पूरे भारत की स्थिति, लोकसभा चुनाव के अंदर आज की स्थिति में जो भी इंडिया गठबंधन में पार्टियां शामिल हैं, सभी मिलकर के इसका विकल्प बनाने का प्रयास कर रही हैं। लेकिन सैद्धांतिक तौर पर उत्तर भारत के अंदर, उत्तर भारत के अंदर जो आज परिस्थिति बनी है, भारतीय जनता पार्टी के सामने aam aadmi party ने जिस तरह से दिल्ली के अंदर, दिल्ली तो अगर कहें देश की राजधानी है, प्रधानमंत्री, केंद्र सरकार पूरी दिल्ली में बैठी है, लेकिन लगातार देश में दो बार सफल जो है सरकार बनाने के बावजूद दिल्ली के अंदर भारतीय जनता पार्टी सत्तर में से जो है वो आठ सीट पे सिमट जाती है। तो यहाँ से लोगों को ये बात समझ में आती है कि भारतीय जनता पार्टी के पास aam aadmi party का जो काम का जो राजनीति है उसका उनके पास काट नहीं है। पंजाब के अंदर हम सफल होते हैं।
दिल्ली की हवा में बड़ा जहर है, पर्यावरण मंत्री हैं आप, तो क्या हम ये माने कि आने वाले दिनों में कुछ ऐसे कदम उठाए जाएंगे जिनसे कम से कम इस बार की गर्मी और आने वाली सर्दी थोड़ी बेहतर होगी सांस लेने के लिए?
देखिए, अगर हम देखें तो दिल्ली के अंदर, पूरे देश के अंदर बहुत सारे शहर हैं जो प्रदूषित हैं, दिल्ली से भी ज़्यादा प्रदूषित हैं। लेकिन दिल्ली एक ऐसा शहर है, एक ऐसा राज्य है जहां लगातार प्रदूषण को कम करने के लिए इनिशिएटिव ले रही है। Arvind Kejriwal जी की जब सरकार बनी दिल्ली में 2015 में तीन सौ पैंसठ दिन में से, ऑन रिकॉर्ड है, तीन सौ पैंसठ दिन में से केवल 109 दिन थे जब हवा की स्थिति अच्छी होती थी। हमने काम करना शुरू किया, हमने व्हीकल पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए काम करना शुरू किया। आज मेरे ख्याल से जितनी हमने इलेक्ट्रिक बसें दिल्ली की सड़कों पर उतारी है, देश में किसी राज्य में नहीं। तो इस तरह से जो हमने काम किए, बेसिक जो काम किए, लॉन्ग टर्म काम किए, उसका परिणाम क्या है? पिछला साल जो गुजरा है, अगर नवंबर दिसंबर के दो महीने को छोड़ दें तो 109 दिन था हमारे पास, अब तीन सौ पैंसठ में से पिछले साल 206 दिन अच्छे रहे हैं। तो सारा जो अभी
नहीं, पहले आप कहते थे पंजाब से आता है, पंजाब भी आपका हो गया तो फिर कहाँ से आता है? जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान से हवा खराब आ रही है।
नहीं, पंजाब पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान पंजाब से जो आ रही है उसको भी ठीक कर रहे हैं। आपको बताएं, पिछली साल, अभी पिछले जो साल गुजरा है, एक साल के अंदर पंजाब के अंदर हमने 50 परसेंट से ज़्यादा पराली के केस कम कर दिए एक साल के अंदर, उस पर भी काम कर रहे हैं। लेकिन दिल्ली के अंदर बात केवल पराली की नहीं है, थोड़ा सा क्या है ना, वो तो एक ऊपर से बात चलता है जुमला।
आप ही कहते थे जब तक आपकी सरकार नहीं थी पंजाब में, आप बढ़िया कहते थे कि ये वहाँ से हवा आ रही है जी, यहाँ से हवा आ रही है।
हम भी कहते हैं कल वहां से आ रही है, आज भी आती है।
आपकी सरकार आ गई तो अब हवा भी कहीं और से आने लग गई,
नहीं, वहीं कहीं और से नहीं आई, वहां से 50 परसेंट पोल्यूशन जो है कम होकर के आ रहा है, 50 परसेंट वहां कम होकर के आ रही है।
अब वहाँ फिफ्टी परसेंट हो गया।
पिछले साल जितनी केस होते थे पिछले के पिछले साल, पिछले साल ऑन रिकॉर्ड है 50 परसेंट केस कम हो गए।
अब लोकसभा चुनाव में आप congress साथ में लड़ रही हैं और आप congress कई अलग अलग राज्यों में भी लड़ रही हैं। फाइनल आंकड़े कितने हैं aam aadmi party के? बीजेपी कह रही है हम 400 पार जाएंगे।
देखिए, बीजेपी का तो चले तो वो 600 पार चली जाए, उसमें क्या दिक्कत है। लेकिन जो उसकी बेचैनी है, 400 पार वो जा रहे हैं, लेकिन फिर भी नीतीश जी चाहिए उनको। जब 400 पार जा ही रहे थे तो नीतीश जी को लेने की क्या ज़रूरत थी? अगर 400 पार ही जा रहे हैं तो हर जगह पर इतने तोड़ फोड़, खरीद फरोख्त, बेईमानी करने की क्या ज़रूरत है? अगर 400 पार ही जा रहे हैं तो सारे जो दूसरे पार्टी के लोग हैं उनको ईडी सीबीआई की फाइल खोल खोल करके अपने में ज्वाइन कराने की क्या ज़रूरत है?
नहीं, आपकी कितनी सीट आ रही है?
नहीं, हम तो देखो तेईस सीटों पे aam aadmi party जो है अपने कैंडिडेट उतार रही है और सभी जगहों पे मजबूती के साथ हम लड़ेंगे।
और जनता का जो आदेश होगा सर माथे पर।
जनता ही जनार्दन है, जो जीतेगा वही सिकंदर कहते हैं ना उसको। धन्यवाद gopal rai जी हमसे बात करने के लिए।
वो तो।
फिलहाल आज इस एपिसोड में इतना ही। अजी चाको के साथ, मनोज अधिकारी के साथ मुझे मनोज्ञा लोईवाल को दीजिए इजाज़त। खबरों का सिलसिला एबीपी न्यूज़ पर जारी है।